बॉर्णिंग स्टूडेंट हम लोगों ने लास्ट लेक्चर में मोलर कंड़क्टेंज और एक्किवेलेंट कंड़क्टेंज के फॉर्मूले सीखे थे और बताया था कि डाइलूशन के साथ दोनों की वैल्यू इंक्रीज करती थी उनकी यूनिट भी हम लोगों ने स्टुड़ी की थी मुझे उम्मीर है कि आप लोगों ने प्रैक्टिस की होगी कुछ कुछ कुश्चन कराऊंगा मैं भी आज हम लोग डिसकस कर रहे हैं कि इसे एक्ट of concentration on molar कंड़क्टेंस कि एक्ट ओफ कॉंसेंट्रेशन और मोलर कंड़क्टेंस मैंने जैसा कि आपको बताया कि सी इंक्रीज करता है कब जब वॉल्यूम डिक्रीज करता है साथ डाइलूशन को डिक्रीज करने पर कॉंसेंसें हमेसा इंक्रीज करता है । हमारे पास दो टाइप के इलेक्ट राइड रहें को एक स्ट्रॉंग इलेक्ट क्रोलाइड रहा की स्ट्रोग इलेक्ट लाइड के केस में अल्फा की जो वैल्यू है वो वन होती है जब समझो बात को अल्फा की वैल्यू क्या होती है वन होती है मतलब एड़ इच कॉंसेंट्रेशन इस एलेक्ट्रोलाइट इस कम्प्लीटली आयोनाइज जो इलेक्ट्रोलाइट होता है वो सब कम्प्लीट आयोनाइज हो जाता है मतलब आप समझो कि किसी भी कॉंसेंट्रेशन पे हमारे पास जो इलेक्ट्रोलाइट होता है वो कम्प्लीट आयोनाइज हो जाता है मैं बात कर सकता हूँ स्ट्रोंग लेक्ट्रोलाइट में जैसे मेरे पास एने सी एल है के सी एल है हाइड्रो क्लोरेक एसेड है सल्फ्यूरेक एसेड है एचे नूट्री है किसी भी कॉंसेंट्रेशन पर ये कम्प्लीट आयनाइज हो जाते हैं आयन्स में तूट जाते हैं तो जब एट इन्फनाइट डाइलूशन मैंने आपको सखाया था कि वहिंखर सीडिक्रीश करता तो इंक्रीश करता अधी कि मैंट की झूुदयें नहीं या तरह इन्फनाइट रहते हैं तो यतना पता होता ना क्मेट पढ़ी वह यह लिकाह foul Inde कर रहा हैं कि मोलर कंड़क्टेंज और स्कॉर रूट ऑफ कॉंसंट्रेशन यह बहुत बड़ा पॉइंट लिखा है कि एट इच कॉंसंट्रेशन तो कॉंसंट्रेशन के साथ-साथ जब इच कॉंसंट्रेशन एलेक्टॉलाइड इस कंप्लीट आइना इस प्रतेक सांद्रण पर यह पूरा तूट जाता है तो इसका जो ग्राफ है देखो C बढ़ने पर आप यहाँ पे जाएंगे इस पॉइंट पे तो आप यह C को मतलब concentration को क्या कर रहे हैं बढ़ा रहे हैं तो आप देख रहे हैं कि जब आप concentration को बढ़ाएंगे gentleman तो जो lambda m है वो कम होता चला जाएगा linearly approach करेगा और जब यह 0 की तरफ जब यह 0 की तरफ C देखिए जब 0 की तरफ approach करेगा तो इसी line को पीछे मिलाने पर extrapolate करने पर यहाँ पे मुझे जो भी value मिलेगी मैं उसे limiting value बोलूँगा gentleman lambda m not क्योंकि C 0 की तरफ tend करेगा जब C 0 की तरफ tend करेगा तो यह पीछे बढ़ाने पर करता है लेकिन किसी भी concentration पर वह पूरा तूट जाता है तो लेमडा m not जो value है वह किस पे मिली C tending to 0 तो मैं क्या बोल सकता हूं कि at infinite dilution at infinite seponide dilution limiting value limiting value for molar मोलर कंड़क्टिविटी इस इक्वेल्स टू लेमडा एम नॉट आप सोच रहा हूं यहां नॉट क्यों लगा क्योंकि सी जीरो हो गया तो लेमडा एम नॉट को ही मैं बोलूंगा लिमिटिंग वैल्यू फॉर मोलर कंड़क्टिविटी यह स्ट्रॉंग एलेक्ट्रोलाइट के लिए मतला इस तरह के जो ग्राफ होंगे वो मैंने एक्जाम्पल लिख दिये हैं कि इस तरह ने सी एल के सी एल हाइड्रो क्लोरिक एसेड नाइट्रिक एसेड या सल्फियूरिक एसेड के लिए मैं इस तरह के प्लॉट की बात कर सकता हूं इस्ट्रॉंग एलेक्ट्रोलाइट के लिए लिमिटिंग वैल्यू मिली और स्ट्रॉंग एलेक्ट्रोलाइट के लिए मोलर कंड़क्टेंस को डिसकस करने के लिए कि एक एक्वेशन दी गई जो कि मैं आपके सामने लिख रहा हूँ सबसे पहले इस equation का meaning समझी है कि lambda m at c इसको मैं बोलूँगा molar conductance add concentration c c concentration पे मतलब जैसे मान चलो कोई question में दिया गया 0.1 molar concentration तो c concentration किसी भी concentration पे जो molar conductance होगी वो lambda m at c होगी lambda m at not क्या होगा molar conductance add दिया जाएगा question में infinite dilution यह क्या है प्री concentration constant है प्री concentration constant और c क्या है square root of concentration square root of concentration तो आप देख पा रहे हैं कि जो लेम्डा m at c है आप बात को समझे थोड़ा सा कि मोलर कंड़क्टेंस add concentration c is equals to lambda m not minus a root c gentleman this equation this equation is called divide हकल on sager equation इस equation का नाम भी आपको ध्यान रखना है कि this equation is called gentleman divide हकल on sager equation तो यह आप समझो बात को कि equation आपने यह लिखी है lambda m at c is equals to lambda m not minus a root c कई book में यह b root c भी लिखा रहता है कोई दिखकर नहीं है यहां पर जो ए है जो constant है वो nature of electrolyte depends upon nature of electrolyte nature of electrolyte पर depend करेगा तो आप देख पा रहे हैं कि अगर मैं देखूं इसको कि lambda m at c is equals to lambda m not minus a root c तो अगर मैं इसे compare करूं y is equals to mx plus c से यह इसको एसे लिखूं थोड़ा सा देखें compare कर रहा हूं मैं नाओ आई एम comparing this y is equals to mx plus c gentleman यह math की एक linear equation है क्योंकि linear equation यह भी है तो आप देख पा रहे हैं कि जो slope है वो क्या है minus a जिसको मैं slope बोल रहा हूं वो minus a है question solve करते समय ध्यान देए जेडवाली वाले बच्चे और नीट वाले बच्चे जो x है वो क्या है root c है you can see in the graph आप ग्राफ में देख सकते हैं कि जो root c है वो x है आप देख सकते हैं कि जो c intercept है वो intercept lambda m not है gentleman तो यह intercept है और y आप देख सकते हैं कि क्या है molar conductance with concentration c तो आप देख पा रहे हैं कि इसकी जो slope है इसकी जो slope है वो negative है और इसकी slope negative क्यों है क्योंकि concentration के बढ़ने के साथ साथ यह जो है ना जो lambda m है वो क्या कर रहा है क्योंकि concentration के इनिवर्सली और किसी भी concentration पर यह पूरा क्या करता है तूट जाता है तो यह आपको ध्यान रखना है कि अगर बाई हकल और सेकर equation है तो केवल साथ किसके लिए है ओनली वेलिड फॉर इस्ट्रोंग इलेक्ट्रोलाइब यह आपको ध्यान रखना है बड़ी simple सी चर्चा है कि अगर मैं limiting value को calculate कर सकता हूँ तो केवल साथ किसके लिए कर सकता हूँ strong electrolyte के लिए weak electrolyte के लिए मैं limiting value calculate नहीं कर सकता हूँ क्यों देखो मैं सिखाता हूँ अगर मैं weak electrolyte की बात करूं तो weak electrolyte मतलब कोई भी weak acid हो सकता है मैंने बताया था कल weak base हो सकता है salt तो हो नहीं सकता क्योंकि salt तो weak होता नहीं है salt तो सभी क्या होते strong होते है तो अगर मैं weak electrolyte के लिए बात करूं जेंटल में तो देखो limiting value क्यों नहीं मिलती है weak electrolyte वीक electrolyte मैं ले सकता हूं acetic acid ले सकता हूं ammonium hydroxide ले सकता हूं NH4OH एक और कोई weak base ले सकता हूं C6H5 NH2 तो अगर मैं weak electrolyte की बात करूं तो alpha की value 1 से बहुत छोटी होती है alpha अगर 1 से छोटा है तो इसका meaning क्या है कि at a concentration C a weak electrolyte is partially ionized concentration C पे जो weak electrolyte होता है वो partially ionized होता है और जब partially ionized होता है या मैं वो सकता हूं febly ionized होता है तो V increase करने पे मतलब C को decrease करने पे ये जो ionization है वो increase करता है rapidly तो जब ये rapidly increase करता है तो अगर मैं lambda M versus root C का graph बना हूं तो इस तरह का graph आपको मिलता है gentleman now you can see that कि ये मैं C बढ़ा रहा हूं तो C बढ़ा रहा हूं तो आप देख सकते हैं कि जो lambda M है वो decrease करना है लेकिन जैसे ही मैं C 0 की तरफ गया साथ ये मैं 0 की तरफ जा रहा हूं तो आप देख रहा हूं कि ये तेजी से बढ़ेगा लेकिन इसको extra polite करने पे ये कभी इस y-axis को साथ touch नहीं करेगा मतलब इसमें limiting value नहीं मिल रही है आप देख सकते हैं कि ये जो plot है वो तेजी से rapidly क्या कर रहा है increase कर रहा है बट लेमडा M0 इस नौट इस नौट फांड इन केस और वीक एलेक्ट्रोलाइट कि वीक एलेक्ट्रोलाइट की केस में मैं से प्राप्त नहीं कर सकता इन्फिनाइट डाइलूशन पे मतलब एक कहानी जनरेट हुई कि आप से किसी ने दो प्रकार की कोश्चन पूछे जेंटलमें बहुत ध्यान से सुनें कि आप से पूछा गया कि एक कि इन्फिनाइट डाइलूशन पे आप मोलर कंडॉक्त टेंस मतला लिम्टिंग वेल्वट कर सकतें यस किसी वेशन से आप कर सकतें तो आप का अंसर होना चाहिए आप य हकल ऑन सेकर एक्वेशन से आप अप्लाई कर सकतें रूट सी जीन हो जाएगा तो वह दूसरा वाला मतलब strong electrolyte के लिए divine हकल answer का equation से आप limiting value प्राप्त कर सकते हैं लेकिन तो ल्यांग चाह लगता की भी बात आप कर सकते हैं लेकिन weak electrolyte के लिए प्राप्त नहीं कर सकते मतलब आप बोल सकते हैं कि lambda m0 और weak electrolyte प्राप्त वर्सिस रूट सी और मैं बोल सकता हूं कि डिवाई हकल ओन सैगर एक्वेशन वीक एलेक्टोलाइट के लिए मैं लिमिटिंग वैल्यू को प्राप्त नहीं कर सकता इस कर्व के द्वारा तो कोशन जनरेट होचता है कि फिर मैं कैसे इस वैलू को प्राप्त कर सकता हूं तो लेम्डा एम नॉट को प्राप्त करने के लिए इंफिनाइट डियूशन को लेम्डा एम नॉट को प्राप्त करने के लिए कॉलराउस लॉओ डिसकस किया गया, explain किया गया, तो अगर हमारे पास weak electrolyte है और infinite dilution पे, उसके लिए molar conductance या equivalent conductance को calculate करना है जेंटलमेन, तो मुझे कॉलराउस लॉओ को follow करना पड़ेगा, तो अभी ये effect of concentration on molar conductance, आपने सीखा strong electrolyte और weak electrolyte के लिए, हम molar conductance, infinite dilution को discuss करेंगे, with the help of कॉलराउस लॉओ कैसे calculation करते हैं, ये भी सिखाएंगे, question करेंगे, तब तक आप इसको तयार करिएगा,